ये है चौथे अध्याय का अड़तीसवां श्लोक। इस मनुष्य लोक में ज्ञान के समान पवित्र करने वाला निसंदेह दूसरा कोई भी साधन नहीं। जिसका योग भलीभांति सिद्ध हो गया है, वह कर्मयोगी उस तत्व ज्ञान को अवश्य ही स्वयं अपने आप में पा लेता है। इस पूरे श्लोक में ये बताया है कि क्योंकि कर्म योग का प्रकरण चल रहा है कि कर्म योगी जो है वो जब निष्काम भाव से कर्म करता है, फल की इच्छा नहीं है, आसक्ति नहीं है और कोई कामना नहीं है, फल की इच्छा नहीं है, कामना नहीं है और आसक्ति नहीं, तो वो संपूर्ण संसार में अपना कुछ भी नहीं मानता है, कुछ भी नहीं मानता। वो कहता है ये सब, सब संसार आत्मस्वरूप है। जैसे मिट्टी के अनेक बर्तनों में मिट्टी तत्व है, ऐसी इस पूरे संसार में तत्व जो है वो परमात्मा है, भगवान। तो उसको ऐसा लगता है सेवा करते करते कि ये पूरा संसार जो है वो परमात्मा का ही रूप है और इसमें सत्य कुछ भी नहीं। कर्म और फल की आसक्ति ही योग का अनुभव नहीं होने देते। बोले कौन अनुभव नहीं होने देता? कर्म और फल की आसक्ति। वास्तव में कर्मों और पदार्थों से संबंध विच्छेद स्वतः है। कर्म और पदार्थों अनित्य है, अपना स्वरूप नित्य है। स्वरूप को कर्मों द्वारा कुछ नहीं पाना ये कर्म विज्ञान है। बोले स्वरूप जो है वो पदार्थ और क्रिया से रहित है। हमारा जो स्वरूप है, भगवान जो है, पर हमारा अपना आत्मा जो है वो पदार्थ और क्रिया से रहित। कर्म विज्ञान का अनुभव होने पे कर्म फल से भी संबंध विच्छेद हो जाता है। कर्म विज्ञान क्या है? मुझे संसार से कुछ नहीं चाहिए, बस सेवा हो रही है। कर्म विज्ञान क्या है कि सेवा हो रही है, मुझे कुछ नहीं चाहिए। फिर से समझ लीजिए, मुझे संसार से कुछ नहीं चाहिए, सेवा हो रही। हमारी जो सुख की आसक्ति है, फल की आसक्ति है, हमारी इच्छा जो है, हमारी जो कामना है, यही हमें परमात्मा का अनुभव नहीं होने देती। जैसे ही हमारी सुख आसक्ति मिट जाती है, वैसे ही हमें अपने तत्व का अनुभव हो जाता है। अब कह रहे हैं कि तत्व ज्ञान को सबसे पवित्र करने वाला क्यों कहा गया? ज्ञान के समान पवित्र करने वाला कुछ भी नहीं है। बोले चाहे आप जप करिए, चाहे तप करिए, चाहे आ, सब बहुत सारी चीज़ें बताई हैं इन्होंने। ज्ञान के समान पवित्र करने वाला कुछ भी नहीं है। क्यों? कहा भी जाता है ज्ञान अग्नि दग्धे कर्मा।
ज्ञान की अग्नि में सब कर्म जलकर भस्म हो जाते। हमारे क्रियमान कर्म, हमारे प्रारब्ध कर्म और हमारे संचित कर्म, तीनों कर्म जलकर भस्म हो जाते हैं ज्ञान ज्ञान अग्नि से। आप बताएं, पद आत्मनि विदंती, पदों का तात्पर्य है कि तत्व ज्ञान को प्राप्त करने के लिए कर्म योगी को किसी दूसरी जगह जाने की ज़रूरत नहीं। कर्म योग सिद्ध होने पर उसे अपने आप में ही स्वतः सिद्ध तत्व ज्ञान का अनुभव हो जाता है, उसे ज्ञान का अनुभव हो जाता है, स्वयं हो जाता है। मतलब जो निष्कामी हो जाता है उसे संसार से कुछ नहीं चाहिए, उसकी कोई आसक्ति नहीं है, उसकी कोई फल की इच्छा नहीं है, उसकी कोई कामना नहीं है, बस सेवा हो रही है। तो ऐसे व्यक्ति को स्वयं ही अपने आप में तत्व ज्ञान का अनुभव हो जाता है। सुख की आसक्ति, कर्म फल की इच्छा और सुख लोलुपता, यही हमें परमात्मा का अनुभव नहीं होने देती। तो गुरु कहते हैं सेवा हो रही है। तो जब हमारी ये वाली भावना हो जाती है कि सेवा हो रही है तो उससे हमें तत्व ज्ञान का अनुभव हो जाता। अब दूसरा श्लोक ये थर्टी नाइन, जितेंद्रिय तथा साधन परायण श्रद्धावान मनुष्य ज्ञान को प्राप्त होता है और ज्ञान को प्राप्त होकर वह तत्काल परम शांति को प्राप्त हो जाता है। अब इस श्लोक में खास बात है कि जो जितेंद्रिय होता है और साधन परायण होता है, श्रद्धावान मनुष्य होता है, वही ज्ञान को प्राप्त होता है। इसमें लिखा भी है आगे, श्रद्धावान लभते ज्ञानम अश्रद्धालु नाश जान। और जैसे ही उसको ज्ञान होता है वो परम शांति को प्राप्त हो जाता है। जैसे अम्मा जी ने अपने अनुभव में लिखा है कि मुझे बस आनंद ही आनंद है। तो श्रद्धा की क्या पहचान है? श्रद्धा की पहचान है वो जितेंद्रिय है, उसने इंद्रियों को जीता हुआ, वो मन के और इंद्रियों के वशीभूत नहीं है। श्रद्धा की क्या पहचान है? वो मन और इंद्रियों के वशीभूत नहीं है, उसने मन और इंद्रियों को जीता हुआ है और वह श्रद्धावान मनुष्य ज्ञान को प्राप्त हो जाता है। और श्रद्धा के कैस, कैसे पता चले हमारी श्रद्धा सही है या नहीं? बोले श्रद्धा जो है वो शास्त्र के अनुकूल होनी चाहिए, गुरु के अनुकूल होना चाहिए और जो हमारा अनुभव है तीनों मैच करने चाहिए। गुरु, शास्त्र और हमारा अनुभव जब तीनों एक हो जाते हैं तो हमारी श्रद्धा राइट होती। अब अम्मा जी की जो गुरु में श्रद्धा थी वो हंड्रेड परसेंट थी। कहते थे गुरु कहें सागर का पानी मीठा तो कहिए हाँ जी हाँ मीठा।
बोले वो सिद्ध करके दिखाते हैं कि बारिश, जब सूरज चमकता है तो बारिश के पानी को इवेपोरेट करता है, इवेपोरेट करके ऊपर ले जाता है, बादल बन जाते हैं और फिर वो बारिश होती है तो मीठा जल आता है। तो वो ही कहते थे, अगर तुम छोटी-छोटी बातों को गुरु की हाँ जी हाँ नहीं कर पाओगे तो जब गुरु बड़ा निश्चय कराएंगे कि तुम आत्मा हो शरीर नहीं हो, तो कैसे हाँ जी हाँ करोगे, कैसे गुरु की बात मानोगे। अब तो कर्म योग का आचरण चल रहा है, भक्ति आ गई है, काफ़ी डिफरेंट हो गया है, पर पहले तो केवल निश्चय की बात चलती थी और अम्मा जी हर बात का जवाब आत्मा से देते थे। इस तरह संसार की स्वतंत्र सत्ता को न मानकर एक परमात्मा की सत्ता ही मानना श्रद्धा है। कह रहे श्रद्धा क्या है कि एक परमात्मा ही परमात्मा है, ऐसा मानना। जैसे अम्मा जी कहते थे है ही भगवान, कहते थे जब मैं गीता भगवान के पास से या यहाँ मोहन निवास से भी जब कहीं जाती थी तो मेरा यही रट लगती रहती, रट लगी रहती थी, है ही भगवान, है ही भगवान, है ही भगवान। तो कह रहे श्रद्धा क्या है, ऐसा मानना कि परमात्मा की सत्ता के बिना और कुछ है ही नहीं, ये श्रद्धा है। ऐसी श्रद्धा होने पे तत्काल ज्ञान हो जाता है। बोले जब ये पक्का हो जाता है और ऐसा दिखने लगता है कि है ही भगवान वासुदेव सर्वम, तो तत्काल ज्ञान हो जाता है। जब तक इंद्रियां संयत ना हो और साधन में तत्परता ना हो तब तक श्रद्धा में कमी समझनी चाहिए। कहने जब तक इंद्रियों पे कंट्रोल नहीं है, मन इंद्रियों पे, और श्रद्धा में कमी है, तब तक श्रद्धा में कमी माननी चाहिए। इंद्रियां भी संयत नहीं है और साधन में तत्परता भी नहीं, कभी कर लिया कभी नहीं करा, मतलब हम फोकस नहीं है अपने लक्ष्य के प्रति, और इंद्रियां हमारी विषयों की तरफ जाती हैं तो साधन में तत्परता नहीं आती। साधन में तत्परता ना होने से दूसरों के परायणता, दूसरों का आदर होता है। जब तक साधन परायणता नहीं होती तब तक श्रद्धा भी पूरी नहीं होती। साधन परायणता क्या है कि जो हमने साधन चुना है वो उसमें, उसमें रोज नियम से उसको करना और उसी में लगे रहना, एक भी मिनट वेस्ट नहीं करना। अम्मा जी का ये था कि वो एक भी मिनट वेस्ट नहीं करते थे, कुछ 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 करवाते ही रहते थे। श्रद्धा पूरी ना होने के कारण ही तत्व अनुभव में देरी लगती है, नहीं तो नित्य प्राप्त तत्व का अनुभव में देरी का क्या कारण। आत्मा तो हम पहले से ही हैं।
तो हमें क्यों देर लगनी चाहिए अब आत्मा अपने स्वरूप को जानने में? श्रद्धा पूरी नहीं, श्रद्धा पूरी नहीं है तो अनुभव नहीं होता। अम्मा जी की श्रद्धा पूरी थी, उनके लिए जो गुरु ने कह दिया कह दिया, गुरु वाक्यम सत्यम। फिर कह रहे हैं ज्ञान की प्राप्ति में श्रद्धा मुख्य है। ऐसा एक तत्व या बोध है जिसका अनुभव मेरे को हो सकता है और अभी हो सकता है, ये वास्तव में श्रद्धा है। बोले गुरु ने, जैसे अष्टावक्र गीता में आता है, राजा उन्होंने कहा, आ, राजा जनक ने अष्टावक्र मुनि से कि फूल तोड़ने में देरी है, ज्ञान लगने में देरी नहीं है। तो उन्होंने कहा कि मतलब मुझे ऐसे ज्ञान चाहिए, राजा जनक ने कहा कि फूल तोड़ने में देरी है पर ज्ञान लगने में देरी नहीं। तो उन्होंने कहा कि आप ऐसा बता सकते हैं? अष्टावक्र मुनि से राजा जनक ने कहा। उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल। उन्होंने कहा तुम हो ही आत्मा और पांच गुणों को अमृत के समान धारण करो, सत्य, दया, पवित्रता, द-, दान, सत्य, पवित्रता, दया, आर्जव, आर्जव, आर्जव मतलब सरलता, सत्य, दया, पवित्रता, आर्जव, ऐसे करके पांच गुणों को अमृत के समान धारण करो और इस निश्चय में रहो कि मैं आत्मा हूँ, शरीर नहीं। तो अम्मा जी, तो उन्होंने कहा कि इतना अम्मा जी को ये पक्का था कि वो उन्होंने पांच गुण धारण करे और उसी में, उसी भाव में रहते थे। सत्य, अहिंसा, अहिंसा क्या है? किसी को दुख ना देना। आर्जव सरलता, अंदर बाहर एक। दया, दूसरों के प्रति दया, जो संसार की उत्पत्ति से पहले भी रहता है, संसार की स्थिति में भी रहता है और संसार के नष्ट होने के बाद भी रहता है, वह तत्व है। और उसकी प्राप्ति को लभते कहते हैं, कि ना, श्रद्धावान लभते ज्ञानम। तो कहते हैं तत्व कौन सा है? जो संसार की उत्पत्ति के पहले भी था, संसार की स्थिति तब भी है और जब संसार नष्ट हो जाएगा तब भी रहे, तो उसकी प्राप्ति को लभते कहते हैं। कहते हैं ना, श्रद्धावान लभते ज्ञानम। तो लभते जो है वर्ड, वो तभी तत्व को ही कहा जाता है। उत्पत्ति, संसार की उत्पत्ति से पहले क्या था? आत्मा। बीच में क्या है? आत्मा का ही है, परमात्मा का ही है, परमात्मा। और जब संसार नष्ट हो जाएगा तब क्या रहेगा? परमात्मा।
तो जो संसार है उसकी तो प्रतीति होती है और परमात्मा की प्राप्ति होती है। संसार की प्रतीति होती है, लगता है हमें मिल गया, पर कुछ मिलता है? आप बताइए, संसार में कुछ मिलता है? जो मिलता है वो छूट जाता है, पैसे मिलते हैं वो खर्च हो जाते हैं। आप एफडी करा दीजिए, फिर जब शरीर शांत होता है तो साथ ले जाएंगे। तो संसार में हर चीज़ की प्रतीति होती है, प्राप्ति किसी चीज़ की नहीं होती। प्राप्ति केवल परमात्मा की हो सकती है। तभी कहा कि तत्व जो है, मतलब तत्व मतलब आत्मा, उसकी प्राप्ति को लभते कहते हैं, परंतु जो उत्पन्न होने से पहले भी नहीं था और नष्ट होने के बाद भी नहीं रहेगा तथा बीच में भी निरंतर नाश की ओर जा रहा है, वह वस्तु नहीं नाम से कही जाती। नहीं को नहीं रूप से मानते हुए है को है रूप से मान लेना श्रद्धा है। कहने संसार को तो नहीं मान लो कि ये निरंतर परिवर्तनशील है, नहीं में जा रहा है, और परमात्मा को है रूप से जान लो, यही भगवान। संसार तो नहीं में जा रहा है, नहीं में जा रहा है मतलब रोज बदल रहा है। बचपन से बचपन को देखिए कितना बदल गए हम आज तक। हम बचपन में कैसे थे, फिर जवानी में कैसे थे, अब कैसे हैं, बराबर बदल रहे हैं। तो ये नहीं में जा रहा है संसार, और परमात्मा जो है वो है ही है। तो संसार को नहीं जानना और परमात्मा को है ही है जानना, ये श्रद्धा, ये श्रद्धा माँ जी में थी कि संसार को नहीं जानना और परमात्मा को है ही है जानना, है ही भगवान। क्या लगता उन्होंने क्या पक्का कराया हम लोग को, है ही भगवान। और संसार नहीं, उन्होंने लास्ट में क्या सेंटेंस बोला हमसे, ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या। ब्रह्म सत्य है और जगत मिथ्या है। अब बोले हमें परम शांति, आप बताइए परम शांति है किसी को? परम शांति बोले परम शांति क्यों नहीं है? क्योंकि जो वस्तु हम स्वयं, हमारा अपना स्वरूप है, उसे स्वयं में न ढूंढकर हम उसे बाहर खोजते। उत्पत्ति विनाशील वस्तुओं में शांति मिल मिली कैसे सकती है? तत्व ज्ञान का अनुभव होने पर दुखरूप संसार से सर्वथा संबंध विच्छेद हो जाता है, तब स्वतः सिद्ध परम शांति का तत्काल अनुभव हो जाता है।
बोले संसार से जब तक संबंध विच्छेद नहीं होगा, जब तक संसार से वैराग्य नहीं आएगा, जब तक ये नहीं लगेगा यहाँ मुझे परम शांति मिल ही नहीं सकती। बोले तब तक जैसे वो स्त्री थी ना, उसको सुई मिली थी सोने की अपनी अपने मैके से, उसकी सुई खो गई, गिर गई, लाइट चली गई, अंदर अंधेरा था, तो बाहर स्ट्रीट लाइट में ढूंढ रही थी। तो एक लड़का आया, बोला माँ क्या ढूंढ रही हो, मैं ढूंढवा देता हूँ। बोला बेटा मेरे लिए दहेज में सोने की सुई मिली थी तो वो ढूंढ रही हूँ। तो बहुत देर तक दोनों ढूंढते रहे, मिली नहीं। बोले वहाँ गिरी कहाँ थी? बोले गिरी तो अंदर थी। तो बोले बाहर कैसे मिलेगी, हम सब की भी यही हालत है। हमारी शांति, हमारा आनंद गया तो अंदर से है, पर हम ढूंढ रहे हैं बाहर। तो कह रहे हैं परम शांति का क्यों नहीं हमें अनुभव होता? क्योंकि हम जो संसार नहीं है उसको है मान लेते हैं, और जो परमात्मा है उसको बाहर ढूंढते हैं। मंदिर में मिलेगा, मस्जिद में मिलेगा, गुरुद्वारे में मिलेगा, यहाँ मिलेगा, वहाँ मिलेगा, तुम्हारा अपना ही स्वरूप है। तो गुरु निश्चय कराते हैं कि तुम आत्मा हो, ये शरीर नहीं है, ये आत्मा है ही ब्रह्म। जो माँ जी ने हमें निश्चय कराया उसी निश्चय में रहे कि है ही भगवान। क्योंकि अब भक्ति आ गई है तो हम ये निश्चय तो कह ही सक कर ही सकते हैं, है ही भगवान, वासुदेव सर्वम। गुरु भगवान के अनंत अनंत शुक्राना।